कि दोस्तों आज मैं आप लोगों को एलजब्रा पढ़ाँ गाए लजब्रा में कुछ शुरू करते हैं सबसे पहले इसमें देखते हैं लव एलजब्रा लव दिग्रया एलजब्रा को प्यार कैसे होता है जैसे आप लोग है कहींद की जाते में तो किसी को प्यार कैसे होता जब डिगरी या कोई भी सेम डीगरी की आदिकारी होगा तो सेम् डीगरी के लड़की से प्यार करता है जिसां business वाल्सिचान तो लड़की भी income tax वाली खोजेंगे यानि आपकी जो डिग्री होती है आपकी जो डिग्री है और लड़की की डिग्री है दोनों सेम होती है तो आपका प्यार होता है उसी तरह से एलजबरा में क्या है कि अगर question की जो डिग्री होती है वही उत्तर की डिग्री होगी तो भी समझ दीजिएगा, अगर कहीं पर कोशन की डिगरी तीन आ रही है तो उत्तर की डिगरी भी तीन ही होगी इसी कंसेट से मैं आपको कोशन को साल कराऊंगा, ठीक है? तो पहला आप लोग हेरिंग डाल लीजएगा कंसेप्ट आफ डिगरी कंसेप्ट आफ डिग्री इसमें जो होता है कंसेप्ट आफ डिग्री में किसी भी जो पॉलिनामियर होता है यानि बहुपद होता है जैसे मारे ये कोई बहुपद है तो इसकी जो डिग्री होती है किसी भी पॉलिनामियर के जो चर राशी होती है मितलब जो एक्स है इसकी जो मैक्समियम घात होती है यही आपकी डिग्री का लाती है पूरे पॉलिनामियर की तो इस पॉलिनामियर की डिग्री क्या हो जाएगी 3 क्योंकि maximum गात इसका 3 है इसलिए पूरे polynomial के degree हो जाएगी 3 इसी तरह से अगर कहीं पे x square plus x plus 1 equal to 0 दिया है तो इसकी जो degree हो जाएगी वह आपका हो जाएगा 2 क्योंकि इसका maximum गात 2 है इसलिए इसके degree भी 2 हो जाएगी अब आगे जो notes है उसमें देखते हैं थोड़ा सा इसके degree क बारे में और बताते हैं आपको तो जो degree होती है वह जोड़ घटाओ मतलब प्लस और माइनस में कोई परिवर्तन नहीं करती है कोई परिवर्तन नहीं करती है यह आप लोग notes बना के लिख लिजेगा अभी इसको समझा रहें कैसे होता है और और भाग तथा गुड़े में क्रमसा घट और जूड़ जाती है जूड़ जाती है जैसे इसको आप लोग इसकी साथ ले लिजेगा जैसे मैं आपको बता रहा हूं एक जामपल में देखिएगा जैसे माले कहीं पर किसी पॉर्णोमे में दिया है इसकी डिगरी पूछी गई है तो इसकी डिगरी पूछी गई है तो इसकी डिगरी के आपको बता हैं भी जूड़ जाती है होगी एक और टिगरी में जूड़ जा जाता है इस तरह से अगर भाग में देखते हैं तो भाग में क्या है अगर माल यह दिया है A क्यूब B अपान C प्लस B क्यूब C अपान A इसमें अगर पुछा गया है कि डिगरी क्या होगी तो यहां पर देखिएगा इनकी और इनकी multiplication करके जुड़ जाएगी मतलब यहां पे तीन, यहां पे एक होगा यहां पे एक होगा तो यहां पे तीन, एक 4 होजाएगा उपरा नीचे क्या है एक घास है, जब यहां पे divide होता है तो अभी हम नोट में लिखुआ है जो डिगरी घड जाती है मतलब 4-1 मतलब इसकी डिगरी क्या हो जाएगी? 3 हो जाएगी इसी तरस इसमें है इसकी डिगरी 3 हो जाएगी इसी प्रकार जोड और घटाना में देखते हैं उसमें क्या होता? कोई परिवर्टन नहीं होता जैसे जैसे दिया है A plus B plus C जाएगी तो इसकी डिगरी क्या है? 1,1,1 तो सम में क्या हो जाएगी? इसकी डिगरी क्या हो जाएगी? 1 हो जाएगी इसी तरह स अगर minus की लिखा है A minus B minus C तो इसमें minus Bre Vedatário कोischer होस और इसकी डिगरी क्या हो जाएगी? calling free इतनी बात आप लिगह को समझ में आ रही है अब आगे question के थूरू हम समझते हैं कि कैसे algebra को love होता है यहाँ पर देखिए अभी आपको बताएं कि जब किसी भी लड़का या लड़की को love तभी होता है जब ज्यादातर chance होते हैं कि दोनों की position या degree सेम होती है जैसे मालज़ अगर लड़का income tax है तो लड़की भी income tax होगी लड़का अगर teacher है तो लड़की भी teacher होगी तभी इन दोनों का love successful होता है इसी तरह से इसमें क्या है algebra में कि अगर question को जो degree होता है जो question का degree होता है वह क्या होगा? question का degree equal to हो जाएगा answer की degree ठीक है? जब इन दोनों की degree सेम हो जाएगी तो यह आपस में तभी love करेंगे ठीक है? मतलब अगर इसमें क्या देखा जाता है जो question की degree होती है उसी का answer की degree होती है question के थूरू इसको समझते हैं अगर पहला question है देखते हैं a cube b plus c upon a plus b sorry a minus b or a minus c a minus c और plus b cube c plus a upon b minus c और b minus a इसी तरह से आगे है c cube a plus b upon c minus a और c minus b अब a दिया है पूछा की इसकी value क्या होगी और option आपके हैं पहला option a जो है a b c है b जो है आपका a plus b plus c है c जो option है आपका a b है plus b c है plus c a है और आपका जो d वाला option है a है 3 ठीक है यहाँ पर देखिए प्रस्ण है अभी आपको हम बता हैं कि जब इनको कैसे होता लव जब इनके जो degree होगी जो a degree इनकी जो degree होगी वही degree इसकी होनी चाहिए ठीक है दोनों की degree सेम होनी चाहिए जैसे यहाँ पर है a है तो यहाँ पर 3 है यहाँ पर 3 है और इसका multiplication हुआ है तो 3 और यहाँ पर b की है 1 तो दोनों जूड जाएंगे मतलब a पर 4 हो जाएंगे मतलब यहाँ पर total degree क्या हो जाएगी 3 प्लस 1 4 हो गई आ नीचे के यहाँ दिखिएगा a है और यहाँ का multiplication है ठीक है तो multiplication तो यहाँ पर a square मतलब यहाँ पर 1 है और यहाँ पर 1 है इन दोनों की degree क्या हो जाएगा 1 प्लस 1 ठीक है यहाँ पर 4 है और यहाँ पर 2 है डिवाइड कर रहा है तो भी बता है जब डिवाइड करता है तो 4 माइनस 2 करेंगे दोनों को घटा देते हैं मतलब इसकी degree 2 हो जाएगे इतनी बाद समझ में आ रही है अब अगर आप लोग को degree नहीं निकालने आ रहा है समझ में नहीं आ रहा है यहाँ पर माइनस उसको भी पलस माइनके हम degree निकाल सकते हैं तो अगर A बराबर B बराबर C पूट करेंगे तो जो A expression है सेम expression है यहाँ पर है मतलब एक तीनो आप पसिशिए यहाँ पर A क्यूब है B क्यूब है C क्यूब है यहाँ पर B प्लस C है C प्लस A है A प्लस B है ठीक है तो यहाँ पर जो अगर A बराबर B बराबर C रखते हैं तो यहाँ भी A क्यूब हो जाएगा और यहाँ पर B प्लस C है तो यहाँ भी B प्लस C लिख सकते हैं मतलब तीनो उकूबैलेंट हो जाएंगे तो इनको जोड के हम 3A लिख सकते हैं यानि multiplied by यहाँ पर 3 कर सकते हैं इतनी बार समझ में आ रही है यह डिग्री निकालने का तरीका बता रहा है अब देखिएगा अब जब इनकी multiplication करते हैं सब को बोलें कि A लिख दीजे सब जगा जब डिग्री निकालना तो क्या हो जाएगा A प्लस A और दुसरे bracket में A प्लस A कब हुआ है जब A बराबर B बराबर C पूट की है ठीक है तो A निकालने पर A हो गया फिर यहाँ पर देखेंगे A Q और A मिलके हो जाएगा आपका 2A आपान A A 2A और यहाँ पर हो जाएगा आपका 2A तो देखिएगा यहाँ से A से A कैंसिल हो जाएगा और A से इसका A कैंसिल हो जाएगा मतलब इसमें क्या हो जाएगा इसकी डिगरी दो आ रहे है जो हम इसके पहले आपको बताया थे कि दो आएगे हैं पर चारा था इसकी डिगरी दो को कि दो आये तो इसी तरह से यहां पर हो जाएगा तीन तरह से इसमें क्या है यहां पर प्लस में कोई परिवर्तन नहीं होता मतलब पूरे यहां पर तीन हो इहां पर देखिए इहां पर बन यह दोनों का होगा मिल्ट्पिकेशन में क्या होता मतलब वन प्रलास ओन यह टू हो जाएगा और अब इसकी भी देखिए इहां भी टू होगा आप तरबर स्कुन की डिच्टी अपर संग स्गेश्सों की अपका आपका देवार आगे चलते हैं अगला जो question है आपका ओ है बी प्लस सी बी सी प्लस सी ए प्लस ए बी का होल क्यूब माइनस बी का क्यूब सी का क्यूब माइनस ए का क्यूब देखिए जो डिगरी से जितने question साल होते हैं और प्राय होमोजिनियस एक्स्प्रेशन होता है मतलब सम घाती हर जगह इसका घात सेम होता जैसे यहां पर देखिए 3 3 है यहां पर 6 हो रहा है यहां भी 6 हो रहे है यहां भी 6 हो रहे है और यहां पर देखिएगा यहां पर 2 है लेकिन 2 पर 3 का मतलब दो गुड़े तीन मतलब यहां भी सारे जगा क्या है छे छे हैं ठीक है तो हम डिग्री वाला कंसेप्ट वहीं प्लगाएंगे जहां पर होमोजूनियस फार्म में कोश्चन रहेगा ठीक है अब इसका आप्शन जो है आपका दिया है इसमें पहला आप्शन है 3 A B C 3 A B C A प्लस B B प्लस C और C प्लस A है दूसरा आप्शन है आपका दूसरा आप्शन है A प्लस B B प्लस C और C प्लस A और तिसरा आप्शन है C वाला A माइनस B B माइनस C और C माइनस A 4 आपका आप्शन है D वाला 24 A B C 24 A B C अभी आप लोग देख रहे थे देखिए इहाँ पी इनकी डिगरी कितनी आ रही है 6 आ रही है देखिए पर तेख कि यहां पर 6 यह भी 6 हि तो हम ऐसा option देखेंगे जिसकी degree 6 होगा तो यहां पर दखिए इसकी degree 1,1,1 और अंदर क्या है यहां पर 1 है यहां पर 1 है यहां पर 2 है यहाँ पर 1 है हो रहा है तो तीन और तीन मिलके 6 हो जाएंगे और उत्तर की दिगरीμि भी 6 आ गई मतलब अप्रस्ट की डीगरी और त्रक डीगरी से माँ तेवाला आपसन आपका सइघ्टेए आगे वाले हम है यहाँ यहां पर 1 है यहां पर 1 है यहां पर 1 है तो इन की डिगरी क्या हो जाएगी तीन हो जाएगी तो यह आपका अप्शन नहीं हो सकता इसके बाद अगला अप्शन देखते हैं यहां भी ओई से मैं देखिए ए है बी है सी है यहां पर डिगरी 1 है यहां पर 1 है यहां पर 1 है तो में तो तीन ही होगा मतलब आपका अपसर नंबर ये सही हो जाएगा ठीक है आप लोग इसका एक्ष्ट ले लिएगा इसके बाद आगे चलते हैं अगला जो कोश्चन है आपका थोड़ा सट्ट अफ्यलिक इंध्यांस देशिएगा समझ मा जाएगा एक्स बटे वाई इक्वाल टू जेड़ बटे डबलू तो आपको बताना है एक्स पे यम प्लस वाई पे यम प्लस जेड़ पे यम प्लस डबलू पे यम अपान एक्स पे माईनस यम प्लस वाई पे माईनस यम प्लस जेड़ पे माईनस यम प्लस डबलू पे माईनस यम और इसका option है आपका, पहला option, A है 1, B वाला है, X बटे Y, C का है, X, Y, Z, W, to the power M, आतिस चौथा option है आपका, X, Y, Z, W, to the power M by 2, तब ही आपको बता जो concept degree का यहीँ है, जो present की degree होती है, वही उत्तर की degree होती है, अब इसमें देखिएगा जो present है आपका, present में degree कितनी है, देखिएगा यहापि M है, यहापि M है, इसमें अगर डिरी निकालने में दिक्कत हो रही है, तो क्या बता थे, सबके जगां A eb brad b brad कर देंगे अब सब पूट कर देते हैं तो क्या सब जूट जाएंगे for 4, x पे क्या हो जाएगा, यहां पे सब जुड़ जाएंगे, 4, x पे minus m हो जाएगा, अब देखिए, 4 से 4 तो cancel हो जाएंगे, जब minus होता, जब divide होता तो degree को क्या करते हैं, घटाते हैं, तो x पे, m है, minus किस में से, m में से minus m घटा देंगे, ठीक है, तो यहां पे क्या हो मतलब x पे 2m मतलब यहां पर जो इसकी degree है यह आपका कितना आ गया 2m आ गया जब इसकी degree 2m आई है तो उत्तर की degree भी क्या होगी 2m अब यहां पर देखिएगा इसकी degree 0 है कैसे अगर हम 1 को लिख सकते हैं 1 into multiplied by x पे 0 मतलब x पे 0 का value 1 होता है तो यानि इसकी degree क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी यहां पर देखिएगा यहां पर degree 1 है और यहां पर degree 1 है तो जब divide करते हैं तो degree घट जाती है तो 1-1 मतलब यह भी degree क्या हो जाएगी 0 यहां पर देखते हैं देखिएगा degree अगर degree आपको निकालने के लिए भी बताएं कि सबको equivalent लिखेते हैं x ब्राबर y 2-1 तो एभी नहीं होगा आपका यह भी नहीं होगा इस option में आते हैं तो देखिएगा यहां पर x-1-1-1-1-2-2-2 तो देखिए यहां पर 4 का multiplication इसको जो कट करेंगे तो दो बार में जाएगा यहां पर 2-1-2-1-2-2-1-2-1-2-2-1-2-2-1-2-2-1-2-2-2-2-2-1-2-2-2-2-2 देखिए तो यह आपका option number D सही हो जाएगा इसके बाद आगला जो है concept of symmetry देखिए जब किसी भी लड़का हो या लड़की हो जब प्यार बढ़ जाता है तो एक दूसरे से interchange हर चीज का interchange बढ़ जाती है ठीक है मतलब उन लोगों को लगता ही नहीं है कि क्या है मतलब वो उन इसी तरह से algebra में होता है algebra में क्या होता है कि अगर A है A है और B है ठीक है तो जब इन लोगों question में है यह दोनों तो अगर यह क्या करेंगे यह इसके जगा आ जाएंगे और यह क्योंकि इन लोग अपने आपस में दिल को change कर लेंगे तभी तो प्यार होगा यह concept of symmetry हो कि जब इन लोग अपने में interchange कर रहे है मतलब सबको सबका दिल क्या हो जागा equivalent हो जाए तो दोनों को बराबर कर देंगे सी भी है इसको भी बराबर कर देंगे तो आप क्या कर रहे है symmetry सब और कभ होता है symmetrical form में यह symmetry आ जाती है ठीक है तो अगला जो heading आप लोग डालीजे concept of symmetry concept of symmetry concept of symmetry में देखिए क्या है कि जो भी जितने भी question होगे concept of symmetry के तो उसमें क्या आपको यह देखा जाएगा कि सारे जगा जो homogenous expression होते हैं उसमें a बराबर b बराबर c पुट करके प्राप्त कर सकते हैं जैसे अब पहला जो question है दिया है b c plus c a plus a b equal to d दिया है a b c ठीक है तो पूछा क्या गया है आपसे question b plus c upon b c a minus 1 ठीक plus c plus a upon c a b minus 1 plus a plus b upon a b और c minus 1 की value क्या होगी यह पूछा गया यह दिया है और यह पूछा गया है और आपका option क्या है 0 1 2 3 ठीक है अभी आपको बता है जो concept of symmetry होता है जब इन लोक आपस में जब प्यार होगा तो यह दूसरे के इंटर्चेंज कर देंगे मतलब b बराबर क्या करते सकते हैं b के जगा पर c लिख देंगे और c के जगा पर a लिख देंगे तो क्या हो जाएगा यहां से a बराबर b बराबर c लिख सकते हैं एक concept of symmetry है ठीक है तो जब हाँ पर a बराबर b बराबर c पूट करेंगे इस expression में तो क्या हो जाएगा यहां से दियान से देखिएगा अगर यहां पर b c है यहां c a है और a b है तो तीनों जूड जाएगे यहां पर a square हो जाएगा a b a square हो जाएगा a b तो यहां पर A बराबर आ जाएगा आपका 3 A बराबर आ गया आपका 3 अब जो पूछा गया उसमें A बराबर 3 पूट कर देंगे तो एंसर आ जागा जैसे अब देखे B बराबर C यह सब जग़े यही है तो जब एक्सप्रेशन सेम होता है हम इसको का करते हैं कि delete करके चाहें हटा कि इसको multiply by 3 कर सकते हैं कि नहीं क्योंकि सब तो सेम ही थे आगे और homogeneous expression में फार्म लग रहा था तो यह multiply by 3 कर सकते हैं अब B और C के जग़े क्या सब जग़े लिख देते हैं तो यहां पर B यह एक जगा पर हम क्या पूट करेंगे तीन और यहां पर है माइनॉस 1 मतलब और यहां पर multiply by 3 है ठीक है यहां पर multiplied by 3 है जो 3 छूट रहा था यह 3 है तो यह 2 हो गए फिर यहां पर क्या हो जाएंगे कि तीन में से एक जाएगा तो 2 हो जाएंगे दो से 2 कैंसिल हो जाएगा देखिएगा यहां पर 2 है यहां पर 1 by 3 आ गया ठीक है कहीं पर कुश्चन में मिश्टेख हुआ थोड़ा सा देखिए यहां पर 2a यहां पर a square a minus 1 multiplied by 3 यहां पर 2a हो जाएगा और 3 भी रहाएगा यहां पर तीन और दो का था 3 था तिसमें आपका यह वाला सभी हो जाएगा सुन में आ रहा है एक कंसेप्ट आप सिमेट्री था कि अगर ऐसा कुछ देखिए ब्राबर ब्राबर सी रख दीजिए एंसर आ जाएंगे ठीक है इसके बाद आगे चलते हैं जो दूसरा कोश्चन है आपका ओं है xy, yz और zx ब्राबर दिया है 1 ठीक है तो पूछा क्या गया है आपसे 1 प्लस y स्क्वाइर अपान x प्लस y और y प्लस z की वैल्यू क्या होगी यह पूछा गया और आपसन है आपका 0, 1, 2, 3 ठीक है तो यहां भी ओई प्लस अपनाएंगे कि क्या है x ब्राबर y ब्राबर z पूट कर देंगे तो जब x ब्राबर y ब्राबर z put करते हैं देहान से देखिएगा x ब्राबर y ब्राबर z put करेंगे तो यह क्या हो जाएगा x square हो जाएगा यह भी x square हो जाएगा और यह भी x square हो जाएगा तो यहाँ पर कितने हो जाएगे 3 x square equal to 1 तो यहां से क्या हो जाएगा x square की value आ जाएगी 1 by 3 इतनी बात समझ में आ रहा है x square की value 1 by 3 हो जाएगी अब यहां पे जो question हो हाँ पे x square की value 1 by 3 पूट करेंगे जैसे यहां पे देखिए यहां पे y के जगब हम x लिख सकते है x square अपान यहां पे x है यहां भी x है तो 2x ऐसी तरह से यहां भी है तो 2x हो जाएगा equal to क्या हो सकते है 1 plus x square अपान 4 x square ठीक है अब यहां पे देखिएगा हमको x square की जाएगा पे क्या put करना 1 by 3 तो 1 by 3 put करते हैं तो 1 plus 1 by 3 अपान 4 multiplied by 1 by 3 इनको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा उपर भी 4 by 3 divide by 4 by 3 और एक cancel out होके इसका answer 1 आजाएगा मतलब एक आपका option 20 ही हो जाएगा इतनी बार समझ में आ रही है आप लोग इसका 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 ले सकते हैं इसके बाद इसी तरह से अगला question है आपस में दूसरे से इंटर्चेंज करते हैं आपस में दूसरे से इंटर्चेंज करते हैं एक से अलजब्रा का लव हुआ है फिर आगे चलते हैं इसी में आगला question है question number 3 इसमें का a square बराबर दिया है b plus c और b square बराबर दिया है c plus a और c square बराबर दिया है a plus b तो आपसे question क्या पुछा गया है 1 upon 1 plus a plus 1 upon 1 plus b plus 1 upon 1 plus c की value क्या होगी और option है आपका 0, 1, 2, 3 ठीक है यह आप question है कि a square equal to b plus c b square c plus a c square equal to a plus b है तो यह पुछा गया है कि 1 upon 1 plus a plus 1 upon 1 plus b plus 1 upon 1 plus c is equal to क्या होगा तो इसमें भी ओई process symmetry दिख रहे हैं सब जगा यहां जो process है यहां भी ओई process है मतलब सब जगा symmetry है यहां पर concept of symmetry लगा सकते हैं और यहां पर देखेंगे सब जगा a बराबर b बराबर c put करते हैं a बराबर b बराबर c put करेंगे तो कहले चाहिए इसमें put कर दे चाहिए इसमें put करते हैं तो इहां पर क्या हो जागा a square equal to इहां भी ए इहां भी इसके जगा पर a लिख सकते हैं तो क्या हो जागा यह 2 a ठीक अब a से a cancel out हो जागा तो यहां से a की value क्या जाएगी a बराबर 2 a बराबर 2 इसमें put कर देंगे तो आपका answer आजागा अब देखिए पुछा क्या क्या है 1 upon 1 plus a इसके जगा पर क्या लिख सकते हैं 1 upon 1 plus a के जगा पर 2 plus 1 upon 1 plus 2 यहां पर 1 upon 1 plus 2 equal to देखिए एक यहां 1 2 एक 3 हो जाएगा 1 upon 3 1 upon 3 1 upon 3 तो क्या हो जाएगा 1 upon 3 1 upon 3 और 1 upon 3 इसको जोड़ेंगे तो 1 आजाएगा a आप से आप सम b सही हो जाएगा ठीक है आप लोग screenshot ले लिजेगा